Brought to you by iTill.
अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव से ठीक पहले एक बार फिर पूर्व राष्ट्रपति और रिपब्लिकन उम्मीदवार Donald Trump की हत्या की कोशिश की गई है। हालांकि ये प्रयास विफल रहा है। अमेरिकन खुफिया एजेंसी FBI ने इस बात की जानकारी दी है। Trump 15 सितंबर को फ्लोरिडा में गोल्फ कोर्स में गोल्फ खेल रहे थे। इस दौरान उनसे करीब 300-400 गज की दूरी पर एक संदिग्ध की गिरफ्तारी हुई। संदिग्ध की पहचान 58 साल के रेयान रॉथ के तौर पर हुई है। घटना को लेकर राष्ट्रपति जो Biden के साथ साथ Kamla Harris और Elon Musk का भी रिएक्शन सामने आया। न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक 15 सितंबर को फ्लोरिडा के वेस्ट पाम बीच में सीक्रेट सर्विस एजेंट्स को झाड़ियों में AK-47 rifle के साथ एक संदिग्ध नजर आया। इसके बाद सीक्रेट सर्विसेज ने संदिग्ध पर तकरीबन 4 गोलियां चलाई। गोलीबारी के बाद संदिग्ध अपनी राइफल और 2 बैग झाड़ियों में छोड़कर ही मौके से फरार हो गया। हालांकि इस दौरान मौके पर मौजूद एक आदमी ने संदिग्ध की कार की फोटो खींच ली। संदिग्ध के घटनास्थल से भागने के बाद पुलिस ने बाकी एजेंसियों को उसकी गाड़ी की जानकारी के साथ अलर्ट भेजा। संदिग्ध को घटनास्थल से तकरीबन 600 किलोमीटर दूर गिरफ्तार कर लिया गया। FBI फिलहाल पूरे मामले की जांच कर रही है। इस घटना के बाद Trump ने एक बयान भी जारी किया है। उन्होंने लिखा है, मैं सुरक्षित हूं। मैंने अपने आसपास गोलियों की आवाज़ सुनी थी, लेकिन इससे पहले घटना को लेकर कोई भी अफवाह फैले, मैं ये साफ करना चाहता हूं कि मैं ठीक और सुरक्षित हूं। मुझे कोई भी चुनाव प्रचार से पीछे नहीं हटा पाएगा। मैं कभी सरेंडर नहीं करूंगा। पूरी घटना को लेकर राष्ट्रपति जो Biden की प्रतिक्रिया भी सामने आई है। उन्होंने एक्स पर लिखा, मुझे खुशी है कि पूर्व राष्ट्रपति को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। इस घटना की जांच जोरों पर है और एजेंसियां घटना के बारे में और अधिक जानकारी जुटाने में लगी हैं। वहीं डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार और उपराष्ट्रपति Kamla Harris का बयान भी इस मामले में सामने आया है। Kamla Harris ने कहा, फ्लोरिडा में पूर्व राष्ट्रपति Trump और उनकी गोल्फ कोर्स के पास गोलीबारी की रिपोर्ट के बारे में जानकारी दी गई है। मुझे खुशी है कि वह सुरक्षित हैं। अमेरिका में हिंसा के लिए कोई भी जगह नहीं है। Trump सपोर्टर और टेस्ला के CEO Elon Musk ने भी इस घटना को लेकर अपनी प्रतिक्रिया सामने जाहिर की है। एक शख्स ने एक्स पर लिखा था कि वो Trump को क्यों मारना चाहते हैं, सवाल प्रश्न चिन्ह। इस पर कटाक्ष करते हुए Musk ने भी लिखा, कोई भी Biden या हैरिस की हत्या का प्रयास नहीं कर रहा। आपको बताते चलें, इससे पहले अमेरिका में 13 जुलाई को भी Trump पर हमला हुआ था। तब Trump पेंसिल्वेनिया के बटलर में एक चुनावी रैली को संबोधित कर रहे थे। इसी दौरान उन पर जानलेवा हमला किया गया। हमले में Trump को कान के पास एक गोली लगी। हालांकि सुरक्षाकर्मी ने हमलावर को तुरंत ही ढेर कर दिया। फायरिंग करने वाले शख्स की पहचान 20 साल के थॉमस मैथ्यू क्रुक्स के तौर पर हुई। क्रुक्स पेंसिल्वेनिया के बेथल पार्क इलाके का रहने वाला था। FBI के अनुसार थॉमस मैथ्यू क्रुक्स का कोई भी पुराना आपराधिक रिकॉर्ड नहीं मिला है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। आगे जो भी नई जानकारियां इससे जुड़ी आएंगी वो हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। स्टोरी के लिए तमाम जानकारी जुटाई है हमारे साथी रविराज ने। देश और दुनिया से जुड़ी बाकी खबरों के लिए देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।